Hello friends, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं chicken resha kabab की recipe, जो बहुत delicious बनते हैं। तो चलिए इसे फटाफट बनाना शुरू करते हैं। chicken resha kabab बनाने के लिए हमने 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है। तो चिकन को हमने पीस में जो है थोड़ा छोटे काट लिए हैं, बहुत बड़े पीस नहीं है। 100 ग्राम चने की दाल चाहिए, इसे हम एक डेढ़ घंटे के लिए भिगो देंगे। तो हमने चने की दाल को एक डेढ़ घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था और इस चिकन को हम दाल के साथ मिक्स करेंगे। वन टीस्पून नमक डाल देंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर जाएगा, पाँच से छः सूखी लाल मिर्च डाल दीजिए, आप अपनी टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। एक दालचीनी का टुकड़ा जाएगा, दो तेज़ पत्ते, थ्री टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो ये हमने एकदम फ्रेश पेस्ट डाला है। हाफ़ कप पानी डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे चिकन के और दाल के गलने तक पका लेंगे। तो जब तक हमारा चिकन और दाल पकेगा, इसके लिए हम मसाला तैयार कर लेंगे। मसाला साथ में भी डाल सकते हैं, लेकिन इसलिए नहीं डाला है क्योंकि दाल को ग्राइंड करने के वक्त वो पिसते नहीं हैं। पाउडर मसाला बनाने के लिए हमने वन टीस्पून ज़ीरा लिया है, छः लौंग ली है, पंद्रह से बीस काली मिर्च ली है और टू टीस्पून भर के हमने सूखा धनिया लिया है। इसे हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे, बस हल्की सी खुशबू आएगी इतना करेंगे और इसे पाउडर बना लेंगे। तो हमने हल्का सा ड्राई रोस्ट करके इसका पाउडर तैयार कर लिया है। अब चिकन और दाल देख लेते हैं। तो इसका पानी एकदम ड्राई कर देंगे। तो जब पानी एकदम सूख गया है तो चिकन से हम ये दालचीनी का टुकड़ा निकाल देंगे। चिकन के पीस अलग कर लेंगे। तेज़ पत्ते को भी निकाल के हटा देंगे। चिकन हमारा अलग हो गया है। इस तरह हाथ से इसे तोड़ देंगे, श्रेड कर लेंगे। तो बहुत अच्छा सा चिकन एकदम गल गया है। दाल को आप मिक्सी में डाल के एक दो बार चला लीजिए। और हमने यहाँ पे हैंड चॉपर है, इसमें दाल को डाल के दो तीन बार चला दिया तो अच्छे से ये ब्लेंड हो गई है। ये मिक्सचर जो है एकदम गीला नहीं होना चाहिए। और मिक्सचर अगर आपका गीला लगे तो उसमें थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं या एक आलू बॉयल किया हुआ डाल सकते हैं। श्रेड किया हुआ हम इसमें चिकन डाल देंगे। जो पाउडर मसाला हमने तैयार किया था उसे डाल देंगे। वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर जाएगा।
हरी मिर्च टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिए, हमने तीन चार काट के डाल दिए। ज़्यादा सा हरा धनिया जाएगा। डंठल के साथ डालिएगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। बारीक कटा हुआ प्याज जाएगा। थोड़ा सा घी डाल दीजिए। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। तो 10 मिनट के बाद फिर हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स किया है और अब इसके कबाब बना लेंगे। तो हाथ को चाहे तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा कर भी इनके कबाब तैयार कर सकते हैं, वैसे कि चिपकता नहीं है। तो इस तरह से छोटे बड़े साइज़ में आप अपनी चॉइस के हिसाब से बना सकते हैं। तो ये हमारे सारे कबाब बनकर तैयार हैं। अब इन्हें हम आपको फ्राई करके दिखाते हैं। एक एग में हमने दो चुटकी नमक डाल के अच्छे से फेंट लिया है। और ये हमारे पास ब्रेड क्रम्ब है जो हमने अभी फ्रेश तैयार किया है। कबाब को पहले एग में डाल के निकाल लेंगे, उसके बाद ब्रेड क्रम्स में लगा देंगे और इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से ऊपर से एकदम ये क्रिस्पी होते हैं, अंदर से रेशा और सॉफ्ट, बहुत delicious लगते हैं। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया है, फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है। इनमें कबाब जितने आ जाएंगे हम उन्हें फ्राई कर लेंगे। ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो वो ख़राब हो जाता है, क्योंकि ब्रेड क्रम्स थोड़ा बहुत छुटता है उसमें। तो फिर ऑयल आप इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, क्योंकि कुछ इसमें ऐसा नहीं है जो कच्चा रहेगा। तो इस तरह हमारे ये चार कबाब फ्राई करके हमने आपको दिखा दिया है। बाकी बचे हुए कबाब को हम फ्रीज़ कर देंगे। और ये देखिए तोड़ के दिखाया है आपको, रेशा रेशा अलग है, ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, टेस्ट भी बहुत अच्छा है। ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने थे। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, अल्लाह हाफिज़।